तो आभी इसकोष सबी वर्ग के लोग एवन डॉक्तर को बचाने के लिए परिवर्तन विकास संस्थान ने गदरपुर सामुदाइक स्वास्तिकेंदर में हैंड सेनेटाइजर आटमेटिक मशीन फ्री वितरन की इस मशीन की खासियत ये है कि इस मशीन को टच करने की कोई जरूरत नहीं है सिर्फ हाथ को सेंसर के पास ले जाया जाएगा आज संस्था ने सामुदाइक स्वास्तिकेंदर गदरपुर में आटमेटिक सैनेटाइजर मशीन धेट की परिवर्तम विकास संस्था के सचेव सिप्ते नभी ने बताया कि उनकी संस्था लगातार लॉक्टाउन के दौरान लगबग अठाई माह तक लंगर बांटती रही लेकिन अब देखने में ऐसा आ रहा है कि लंगर से ज्यादा लोगों को जागरुक होने की अवशक्ता है इसलिए हमने सरकारी अस्पताल में आने जाने तथा स्टाप के लिए आटमेटिक सैनेटाइजेशन मशीन लगाई है जिससे की लोगों को कुछ रहत मिल सके डॉक्टर अंजनी कुमार ने बताया कि इस मशीन के लगने के बाद दो लोग जो की लगातार सैनेटाइजिंग की विवस्था देख रहे थे उनको उचित कारे में लगाया जाएगा जिससे की अस्पटाल की कारे शंता में घृद्धी होगी तथा इस मशीन को लगने के लिए हम गदरपूर के सभी डॉक्टरों तथा अस्पटाल स्टाप की तरफ से संस्थान के सचिव का धन्यवाद करते हैं जो हमारे स्वास कर्मी है या पुलिस कर्मी है या जो भी हमारे तहसिल के लोग थे करोणा में हमारे साथ लगए austhas के विए हो सञान टे लिए हैं इस साथ में आपटिए मसीन का एं ये देने का प्रवां किया कि फिर हम औहाँ पर सस्था की तरफ से दें और तैसिल में दिया है, हमने थाने में दिये और हमने ऐसेश्प आफिस में दिये अब यहाँ दो हॉस्पिटल में हम दे रहेvak सेनीटाइजर मसीन चली गही है हमने दियें, परिवर्वरतन विकार संस्थान का तरह और इस मशीन की हमें बहुत ही अत्यनतावा सकता थी क्योंकि एक एक या दो बंदे हमें सेनेटाइजिंग करने के लिए ही लगाये जाते थे जो इसी काम में बीजी रहते थे तो हमारी मैन पापर अब यह दोनों है जो अलग काम में लग जाएगी और यह आटोमेटिक है लैस मैनफाबर की भी बचस्त हो गई पैसे की बचस्त हो गई अगर हमारा स्पोटाव लगाता तो और ऐसे कार करने वाले समाज कि में हैं और बी कोई जरोत होगी तो हम इनका अब इनंदन करेंगे, بتाएंगे, आग एकर कोई जरोत होगी तो अब फिलहाल के लिए तो मैं इनका तहे दिल से, श्पताल की समझ स्टाफ के दरब से, परवारी के दरब से, शुक्रिया करता हूं.